जय श्री राम सभी भक्तों को जय माता की। फिर एक नई वीडियो के साथ आप सबके सामने हाजिर हो गए हैं और आज की जो हमारी वीडियो है इसमें आप बताइए, जैसे कि अगर mehandipur balaji जाते हैं और जाने की हम तैयारी करते हैं और उस समय ऐसा क्यों हो जाता है कि संकट बहुत ज़्यादा परेशान करने लग जाता है संकट रोगी को या परिवार के सदस्यों को। तो हमारे साथ अंत तक बने रहिए, तभी आपको सारी वीडियो समझ में आती है। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें, Share करें, कमेंट करें और अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार ही देख रहे हैं तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर दें, साथ में बेल आइकन है उसको प्रेस करें ताकि आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले ही आपके फ़ोन में पहुँच जाए। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। जय श्री राम जी।
जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज। बाबा की असीम कृपा आपके परिवार पर सदैव बनी रहे और मेरी माई जगत जननी माँ भवानी अम्ब की कृपा आपके घर में अन्नपूर्णा रूप में वास करे। जय माता की। जैसा ही हम mehandipur balaji की डेट रखते हैं या ऐसी कहीं किसी भी जगह पर जहां पर बाबा की पूजा याचना या कोई भी शुद्ध ऐसा कार्य हो रहा होता है या कोई तीर्थ पे, खास कर की mehandipur balaji पे अगर ज-, ज-, जैसे हम जाने की जिस प्रकार से डेट तारीख रखते हैं उसी समय हमारे घर में उत्पात बन जाता है। बहुत सी प्रकार की परिस्थितियां आकर खड़ी हो जाती हैं। हमारे घर के अंदर हमें पता नहीं होता कि हम बा-, बालाजी महाराज के जा रहे हैं और उसके बावजूद भी हमारे घर के अंदर इस प्रकार की दिक्कतें उत्पन्न हो रही हैं। इनके पीछे किस चीज़ का कार्य होता है, कैसे कैसे कार्य होता है, यह मैं आपको ब-, बताना चाहता हूँ। क्योंकि उस समय दर, दर, जो व्य-, अ, घर के सदस्य होते हैं उनके सिर तो फिरे हुए होते हैं, उनके सिर के ऊपर जो है चीज़ें अटैक करती हैं। मान लो किसी परिवार के अंदर तीन चार चीज़ें रहती हैं, तीन चार प्रेत आत्माएं उनके घर में रहती हैं, तो वो क्या करती है, किसी ने कभी किसी की बॉडी पर बैठ गए तो उसकी बॉडी पर बैठकर तुरंत उ-, सामने वाले व्यक्ति को अपशब्द कर, करवा दिए, या साम-, फिर उस व्यक्ति की बॉडी पर बैठकर तो उसके मुंह पर दोनों में भिड़ंता करवा दी, मैं नहीं जाऊंगा, मैं नहीं जाऊंगी, या मैं नहीं, मैं नहीं, मान लो मैं, मैं नहीं जा सकता। पहला तो इस प्रकार के घर में कलेश उत्पन्न हो जाते हैं। और पति पत्नियों, अगर पति पत्नी कहीं ना कहीं जा रहे हैं या किसी ने कोई प्रो-, अगर आपके परिवार के ऊपर कोई ना कोई प्रोग्राम कर रखा है या कोई तंत्र विद्या या म-, किसी प्रकार की चौकी छोड़ी हुई है, तो आपकी उसी समय बुद्धि विचलित हो जाएगी। पहले तो आप कहते रहोगे कि मैंने बालाजी जाना है और अचानक ही सडनली आपका मन जो है बिल्कुल ही चेंज हो जाएगा। इसके पीछे किसी का कार्य, ये जो कार्य है, जो चीजें टारगेट पर बैठी हैं, क्योंकि जो चोर है वो पुलिस के पास नहीं जाता, उसे पता है कि कहीं ना कहीं मुझे वो जो है पकड़ लिया जाऊंगा। और वो जो है फिर संकट क्या करता है, अगर किसी प्रकार की परिस्थितियां तैयार भी हो जाती हैं मेहंदीपुर जाने की परिवार की, तो एक आधे सिर पर बैठकर संकट क्या करता है, घर में से इस सदस्य को ये तो रहने दो, घर में पीछे से भी तो कोई ना कोई चाहिए। तो संकट क्या करता है, आप तो जाते हो बालाजी, संकट रह जाता है उस घर के किसी ना किसी सदस्य के ऊपर, तो वो आपके साथ खेल खेलता है, गेम खेलता है। अब ऐसे ही हम बालाजी जाते हैं कई बारी, हमारे साथ भी इस प्रकार के कई व्यक्तियों के साथ होता है। क्या करते हैं कि वो जब व्यक्ति हमारे साथ नया जुड़ते हैं तो पत्नी तो घर पे रह जाए जी, मैं अकेला ही भी जा सकता हूँ, वहाँ तो भूत प्रेतों का काम है, वहाँ तो ये काम है। भैया आपकी पत्नी के ऊपर कुछ नहीं आता, ये जो चीज़ें होती हैं कर्म से होती हैं। आपके कर्म जिस चीज़ से जुड़े हुए होते हैं उन्हीं चीज़ों से ये चीज़ें होती हैं। आप जैसे जाओगे वैसे ही घर पे वापस आ जाओगे, कोई दिक्कत नहीं होगी। बालाजी जाने से आपके संकटों का निवारण होता है आपकी, क्योंकि बाबा की जैसे ही बाबा की चमत्कारी शक्तियों के नज़दीक वो चीज़ें जाती हैं तो तुरंत खिंचाव आ जाता है। कई लोगों को तो बाबा की रेंज में आते ही, वैसे तो बाबा की जो कृपा है वो हर जगह आ जाती है, लेकिन कुछ स्थान ऐसे होते हैं जो पूजनीय होते हैं जहां पर कंटिन्यू प्रभु की कृपा उत्पन्न होती है। जैसे शंकर भगवान के शिवलिंग जो है, त्र्यंबकेश्वर हो गया, रामेश्वर हो गया, समझ गए, ये ज्योतिर्लिंग है तो इनकी मानता है। वैसे तो शिवलिंग हर मंदिर में है, लेकिन एक जगह की मानता उत्पन्न हो जाती है कि वहां पर कृपा उत्पन्न हो जाती है, एक विशेष कृपा उत्पन्न होती है। इसी प्रकार से क्या होता है कि जब आप ऐसा संकट आपके साथ कर रहा है, आप बालाजी जा रहे हो, आपका प्रोग्रामों को खराब कर रहा है, तो आपको दृढ़ विश्वास से, आपको बाबा का पूर्ण रूप से विश्वास है।
कभी कभी लेडीज प्रॉब्लम हो जाती है, जैसे ये भी
लेडीज के साथ क्या होता है कि जैसे ही लेडीज क्यों उनको पता है कि हाँ भाई इन दिनों में मंदिरों में नहीं जाया जाता, तो संकट क्या करता है, उनको समय से पहले, मान लो समय से पहले ये प्रॉब्लम कर देता है। अगर समय से पहले अगर इस प्रकार की प्रॉब्लम आ रही है तो आपको कोई भी घबराने की आवश्यकता नहीं है, ये संकटों का किया खेल है सारा। तो क्योंकि वो चाहते नहीं है आपका किसी ना किसी प्रकार से है जो mehandipur जाने से आप रुक जाओ और ताकि वहाँ वो आपके घर पे पूर्ण रूप से हैवी हो सके।
रुक जाए,
क्योंकि ऐसा बहुत सारी लेडीजों के होता है, जैसे ही तारीख रख दी, तारीख के तुरंत बाद लेडीजों के साथ इस प्रकार की प्रॉब्लम हो जाती है कि समय से पहले महामारी आ जाती है। लेकिन ऐसा होता है कईयों की टाइम पर महामारी हो रही होती है, उससे ऊपर भी महामारी आ जाती है। तो ये सब संकटों का कार्य होता है, गंदे मलिन संकट होते हैं जो चाहते नहीं है कि आप शुद्ध हो, आपका परिवार पवित्र हो। और हम, क्योंकि वो हर हर प्रकार का कार्य करते हैं बालाजी जाने से आपको रोकने के लिए। अब ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपकी निष्ठा के ऊपर डिपेंड करता है, आपके विश्वास के ऊपर डिपेंड करता है कि आप कितना मजबूत होकर मान लो आप अपने परिवार को लेके जा रहे हो। कई बार ऐसी परिस्थितियां आकर खड़ी हो जाती है कि जेब में पैसा नहीं होता, आपको संकट को पता है, संकट आपको आपके परिवार को भली भांति जानता है, आपके परिवार में ही रहता है, तो उसे आपके घर के बारे में बहुत कुछ पता है। उसे पता है कि इस व्यक्ति की ये कमजोरी है, इस ये व्यक्ति क्रोधी है, इस व्यक्ति के पास ये टोटा है, इस घर में इस इस चीज की कमी है। कहीं से आपके पास लाखों रुपए आ रहे हैं तो कहीं ना कहीं गलत जगहों पर भी वही चीजें लगवा देती हैं। तो आपने ऐसी स्थिति के अंदर क्या करना चाहिए मैं आपको आज बताता हूं। पहले तो जाने का जो प्रोग्राम है, घर के बाहर आप सैर करने के बहाने निकलिए, बाहर जाकर विचारधारा को आप तैयार कीजिए। फिर दूसरी बात ये होती है कि आपको अगर जाना है तो आपने तुरंत बाबा की दरखास्त लगाते रहिए, डेली दस रुपए की दरखास्त लगाकर कंटिन्यू लगाते रहिए कि हे बाबा हमें mehandipur balaji जाना है और संकट कुछ भी ना कर पाए, हमारी ये दरखास्त स्वीकार कीजिए। इस प्रकार का प्रयास आपको कंटिन्यू रखना चाहिए। जिस दिन आपको जाना है, अगर आपको जिस दिन जाना है, आपने क्या करना है, सवा मीटर लाल कपड़ा और एक नारियल और तीन लौंग और उसके बाद इक्कीस उड़द के दाने और दस रुपए की दरखास्त, ये आपने अपने पूरे परिवार के ऊपर से वार कर आप बाबा के नाम का निकाल के रख देना। जिस दिन आपने जाना है उस दिन आपने इस, इस ओसारे को साथ में लेके जाना है। संकट आपके परिवार के ऊपर किसी भी प्रकार का प्रयास नहीं कर पाएगा, <clears throat> ना ही आपको रोक पाएगा, ना आपके परिवार में किसी भी सदस्य को वो मैं कोई भी अड़चन डाल पाएगा। अगर लेडीज को प्रॉब्लम हो रही है तो वो भी नहीं कर पाएगा। जिस भी लेडीज को प्रॉब्लम हो रही है तुरंत उसके ऊपर से एक दस रुपए की दरखास्त इक्कीस बार क्लॉक वाइज वार दी जाए। ये मैंने आपको बताया है, जाने से पहले अगर संकट इस प्रकार के कार्य करता है तो आपको ये ये चीजें अपनानी चाहिए। तो बोलिए जय सीताराम, जय श्री बालाजी महाराज। बाबा की असीम कृपा आपके परिवार पर सदैव बनी रहे। जय माता।